मुई हचे ठां रृष को से हुए जो कि फैल चाल फ्रेंज्स मेरे नाम विनीद और आप देते हैं चैनल कोक्तेज कॉक्त की इस चैनल में हम बनाते हैं बहुत ही डिलिश स्कॉपड यह और करते हैं ब्रैंड रिव्यू आज का मैं review करने माला हूँ, वो है passport यह वाला passport नहीं यह वाला passport यह है passport scotch whiskey तो चलिए इस brand का review शुरू करते हैं तो जब भी हम किसी brand का review शुरू करते हैं तो हम सबसे पहले बात करते हैं brand के history के बार में तो जान लेते हैं passport scotch whiskey क्या history है 1960 का ऐसा बाट था जब पूरी दुनिया में experimentations innovations हो रहे थे US और रशिया बना रहे थे नहीं गैजेट्स और Scotland में बन रहे की बहुत ही अच्छी whiskeys Glen Keith नाम का एक छोटा सा कजबा है Scotland में और वही पर एक डिस्ट लवी है Glen Keith डिस्ट लवी यहां पे भी बहुत सारे experiments हो रहे थे Alan Daly और Jimmy Lang नाम के दो master vendor थे जो अलग अलग विस्की के साथ experiment कर रहे थे 1965 में उन्होंने बहुत सारे experiment करते हुए एक विस्की ऐसी बनाई जो सबको पसंद रहे हैं वो कॉक्टेश के साथ भी जा रहे ही और और आप नॉर्म पानी और सोडा के साथ भी पीते तो भी अच्छी रहे थे सबको यह विस्की इपनी अच्छी लगी कि उन्होंने इस विस्की को रजिस्टर कराया और शुरुआत होई passport scotch विस्की की कंपनी को ऐसा बरूसा था कि यह विस्की कंपनी को हर जगा पूरी दुनिया में लिके चाड़ी इस ब्रैंटी नक्से कर भी चांकी देखेंगे तो बहां पे लिखा हुआ है यह विस्की का नाम पड़ा passport scotch विस्की तो बात कर लेते हैं इस बॉटल के डिजाइन के बारे में यहां पे एंग्रेट किया हुआ है पासपोर्ट और यह ग्रीन कलर की आइकोनिक स्क्वेर बॉटल है जो इसे बनाती है बहुत ही यूनीक इस विस्की के बारे में एक चीज़ और मैं आपको बदा दूँ इस विस्की का जो ब्लेंड है वो आया है स्तरात आइला डिस्कलरी से स्तरात आइला डिस्कलरी लिस्की बनती है आप मान सकते हैं कि जहां से शिवस रिगल फेमस विस्की पंग के आती है वहीं से यह बनती है तो आप इसकी कॉनिटी को लेके fully assured हो सकते हैं तो टेस्टिंग और लोसिंग करने से पहले जान लिते हैं इसकी प्राइस क्या है पासपूर्ट स्कॉर्च विस तो चलिए अब कर लेते हैं इसके लिए मैं बॉटल ये खोलूँगा एक ग्लास में इसको पूर करूँगा मैं अराउंड 30 एमन्ट तो जैसे मैं अपनी हर विष्की रिवी वीडियो में बताता हूं टेस्टिंग और नोजिंग करने का तरीका मैं इस वीडियो में भी आपको बताऊंगा जब हirm यह कोई विस्की ग्लास में ले थे हैं तो पहले हम उसका कलर देखते हैं कलर ये golden ember color का देख रहा है। ये green color है लेकिन मैंने जब इसको यहां पे पोर किया है.. तो golden ember color का ये देख रहा है तो इस विसकी की tasting और introducing करने से पहले ये देख लेते हैं कि فيskी की tasting and closing key कैसे जाती है। जब भी आप कोई एक विस्की लेते हैं या कोई भी एक अलकॉल लेते हैं अपनी ग्लास में तो आप इसको कुछ इस तरीके से देखते हैं और जैसे आप सबसे पहले किसी से मिलें तो आप सीधे जाके उनसे गले नहीं मिलते हैं उनसे आप conversation स्टार्ट करते हैं तो वैसे ही अपनी अपनी विस्की के साथ करना है तो पहले आप इसे अपने नाग के पास लेके आएंगे फिर दूसरी बार लेके आएंगे फिर एक बार और लिखे आएंगे तो इससे हो क्या रहा है इससे पहली बार में अगर आपका दिमाग कहता है कि इसमें लेट से पाइनेपल के नोट्स आ रहे हैं तो फिर सेकंड टाइम में जब आप इसे अपने नाग के पास लेके आएंगे तो एक कही न कही confirmation मिलेगा और थर्ड टाइम में आप 100% confirm हो जाएंगे कि पाइनेपल के नोट्स या बनीला के नोट्स इसमें 100% आ रहे हैं अब बात कर लेते हैं इसकी tasting कैसे की जाती है वैसे तो इसमें आप पाली डाल के भी तोड़ टेस्ट करेंगे अपने जुबान के नीचे डालेंगे थोड़ा सा उपर और इसे चबाएंगे इसे चू करेंगे और उसके बाद आपको पता चलेगा कि इसकी विस्की में क्या-क्या नोट्स हैं तो मैं आपको ये करके लिपाता हूँ तो इस तरीके से आप विस्की की टेस्टिंग करते हैं अब हम देख लेते हैं पास्फूर्ट स्कॉच विस्की पे जब हम थोड़ा सा वाटर एड़ करेंगे तो क्या मैजिक होता है तो पहले नोज कर लेते हैं मुझे इसमें थोड़ा सा ओरेंज और वनीला के नोट्स आ रहे हैं आपको शायद कुछ और चॉकलेट या पाइनएपल के नोट्स आ सकते हैं वनीला के नोट्स इसलिए आ रहे हैं क्योंकि जो इसमें blend है, ये Scotland से लाया हूँ अभी blend इसमें mix किया हूँ है, blend किया हूँ है, तो Scotland में ex-bourbon cast में whisky डाली जाती है, जो आप Glen Limit whisky 12 years देखेंगे, तो वो ex-bourbon cast में डाल के बनाई जाती है, तो कहीं न कहीं, वैसे ही whisky जब हम किसी blend में डालेगे, तो वनीला के नोर्स आते हैं, तो चलिए अब इसे एक बार टेस्ट करके देखते हैं, टेस्ट करने पर, इसमें मुझे थोड़ा pineapple, थोड़ा smokiness समझ में आ रहा है, और अगर इसकी finish की बात करें, जो एक aftertaste रहे जाता है, तो वो aftertaste जो है, वो smokiness तो है, और fruit है, malty है, और इसमें एक all-round taste जबन पे रह जा रहा है, अगर आपने piti whisky अगर पिया होगा, तो कहीं न कहीं वो piti-ness, वो smokiness इस whisky में अच्छा निकल जा रहा है, इसलिए स्वाइट कहते हैं, कि इस whisky को आप cocktail में और straight-up भी की सकते हैं, बहुत अच्छी whisky है, तो अगर आपको ये brand review video अच्छे लगए हो तो हमारे चैनल को subscribe ज़रू कर लिजे, मैं Instagram में भी हूँ, cocktail jockey के नाम से, वहाँ पी जाके हमें follow कर लिजिए, और comment करके बताईए कि आपको ये brand review कैसा लगा, मैं इसी whisky से अगला वीडियो लाओंगा जिसमें हम बहुत ही अच्छी cocktail बनागे दिखाएंगे, बहुत ही simple तरीके से तब तक के लिए बने रहिए, और सब्सक्राइब कर लिजिए, कॉप्या जादी हूँ, cheers!